तो दोस्तो अगर आपको कोई YouTube का चैनल है और आप उसी Google AdWords के तूप प्रमोट करना चाहते हैं बट आपके पास budget नहीं है आपके पास पैसा नहीं उतना कि आप Google AdWords पे उतना spend कर सको तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊगा कम पैसे में एक low budget में किस तरह से आप अपने campaign की setting करोगे किस तरह से एड बनाओगे किस तरह से target करोगे ताकि आपका पैसा कम लगे अगर आप बिगनर्स हो तो यह चीजे पता नहीं होती कि Google AdWords के किस तरह से हम एड बनाएंगे किस तरह से setting होनी चाहिए जिए AdWords पे पैसा कम लगे CPB कम आए यह सारी चीजे आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइप प्रैक्टिकल बताओं जैसा कि आपको पता है कि मैं अपने चैनल पे लाइप प्रैक्टिकल Google AdWords से रिलेटेड डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड चीजे दिखाता हूँ प्रैक्टिकल केसी स्टडी में बताता हूँ तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप प्रैक्टिकल क्लिएट करोगे अपने गूगल AdWords पे अपनी वीडियो को प्रमोट करने के लिए तो हे गाईज विलकम बैक टु माई चैनल ड AdWords का account है और इस पे हम campaign बनाएंगे और देखते हैं कि किस तरह से campaign बनाना है step by step और किस तरह से low budget पे बहुत ही small budget पे भी आप अपने campaign को प्रमोट कर सकते हो आप अपनी वीडियो को प्रमोट कर सकते हो तो यहाँ पर आप देख रहे हैं new campaign का एक mark है इस पे आपको click करना है और जब जैसे ही आप इस पे click करोगे यहाँ पे कुछ इस तरह से layout आपको देखनी को मिलेगा तो यहाँ पे जो आपको campaign setup लेना है आपको लेना है create a campaign without a goal guidance तो आपको इस पे click कर लेना होगा अब इसके बाद आप आएंगे यहाँ पे यह जो वीडियो का option है आप इस पे click क continue करने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे campaign name आप अपना कुछ भी रख सकते हैं CPV है maximum CPV यहाँ पे रहेगा यहाँ और कुछ भी नहीं होगा अब यहाँ पे हम जो main चीज जो मैंने बताया आपको low budget पे किस तरह से आप करोगे तो यहाँ पे आपको daily कर देना है daily पे click कर लोगे और आप 50 रुपए भी आप यहाँ पे कर सकते हो 50 रुपए 100 रुपए अब मालो आपके पास पैसा नहीं है जादे तो आप minimum per day का 50 रुपए रख लोगे लेकिन आप अगर 100 रुपए रख लेते हो तो थोड़ा सा और एड आपका जो है थोड़ा सा फास्ट चलेगा बट आप 50 रुपए से भी कैंपेंड को स्टार्ट कर सकते हो अब मालो आप 50 रुपए per day एड चला रहे हो और आप 5 दिन तक चलाओगे अगर तो 200 रुपए लगेंगे आपके अगर आप 10 दिन चलाते हो तो 500 रुपए लगेंगे तो मालो आपको सिर्फ 5 दिन चलाना है 1, 2 3, 4, 5 यहां पर हम 24 दिसंबर तक कर देंगे यहां पर 50 रुपए per day मेरा spend होगा 5 दिन चलेगा जिसमें से 2500 रुपए मेरे spend होगे ठीक है बट Google AdWords में minimum आपको 500 रुपए डालना होता है तो आप कम से कम 500 रुपए इसमें डाल दो बट daily 50 रुपए का add आप चला सकते हो उसके मैं वही method बता रहा हूं जहां पर आपका पैसा जादे नहीं लगेगा आपका पैसा कम लगेगा इतने ही budget में आपका add जो है चलेगा यहां पर आप देख रहा है वीडियो partners on display network इसको आप हटा दोगे उसके बाद इसको हटाने के बाद आप आ जाओगे यहां पर अब यहा भूटान रखना है आपको इन country में क्या है कि हिंदी बोली जाती है अगर आपकी वीडियो हिंदी में तो यह country आप ले लोगे यहां पर क्या कि हिंदी बोली जाती है कम पैसे में CPV आता है अगर Europe country आप लोगे तो आपका पैसा बहुत जादे लग जाएगा तो यहां पर 10 पैसे 20 पैसे 15 पैसे इस तरह से व्यूज आएंगे पांच पैसे भी आजाएंगे अगर आप इस एड को काफी दिनों तक continue रखोगे तो उसके बाद यहां पर हम आजाएंगे लैंग्विजेस पर लैंग्वेज आप देख रहे हो यहां पर हिंदी ऑलरी सेलेक्टेड है तो इसको नहीं रखना है यहां पर आपको expanded inventory रख देना expanded inventory रखने से क्या है कि आपका add थोड़ा सा boost होके चल जाएगा ठीक है कुछ ऐसे content जो होते हैं उस पर भी चल जाएगा तो यहां पर कोई issue नहीं होने वाला आपका उसके बाद आपको सीधे आना है यहां पर अब यहां यूट्यूब वीडियो इसको बंद कर देना है live streaming वीडियो यहां पर चेक कर देना है यहां पर आपको अपने ads को नहीं दिखाना है ठीक है उसके बाद यहां पर आप आजाओगे related वीडियो में कुछ भी नहीं करना है additional setting पर आप click करोगे यहां पर एक बार आप आजाओग अब जीतने जादे devices आप target करोगे उतने जादे devices पर आपका ad चलेगा तो जैसे पैसा जादे spend होगा और पैसा जादे लगेगा आपका ठीक है यह चीज़ आप कर लोगे frequency capping पर आपको कुछ नहीं करना है schedule पर कुछ नहीं करना है group में कुछ नहीं करना है आपको यहां पर को ट्रिखनी है उसके बाद आपको आना है सीथ नहीं को यहाँ पर यहां पर यहां पर देख रहे हैं जो maximum cpb food आपको यहां पर तो यहां पे आप देंगे 0.20 पैसा आपको रह नहीं यहां पर उसके बाद अब आपको यहां पर अपनी बीडियो के link को डालना जिस वीडियो को आप promote करना चाहते हैं आप यहाँ पर आज यहाँ जैसे यह मेरी वीडियो एड चल रही यहाँ पर यह वीडियो how to promote YouTube channel भी Facebook ads मैंने बनाया था मैं इसी वीडियो को copy कर लेता हूं इसका URL ठीक है मैंने इसका URL copy कर लिया यह राइस का thumbnail इस तरह से कुछ तो आपको thumbnail आपका बहुत ही attractive बनाना है और आपको उसी वीडियो पर add बनाना है जो काफी अच्छा चल रहा है आपका ठीक है उसके बाद यहाँ पर मैं आ गया in feed video add पर click कर दूँगा यहाँ पर मैं click कर दूँगा और यह thumbnail मैं यहाँ पर लेके रखूँगा ठीक है अब यहाँ पर आप देख रहे हैं यह जो सबसे important चीज़ होती है your estimated performance ठीक है अब आपको 0.08 पैसा 8 पैसे से लेके 21 पैसे में आपको CPV आपकी आने वाली है आपने 5 दिन के लिए 50 रुपए लगा है और 2500 रुपए में आपको 1800 ब्यूज आपको आने वाले हैं और 20 के से 77 के तक आपको reach मिलने वाली है आपके इस एड पर यहाँ इंप्रेशन यहाँ पर आप देख रहे हैं यह यहाँ पर आप देख रहे हैं जो ठीक है उसके बाद ह कि ट्यूटोरियल ठीक है वीडियो प्रोमोशन्स ट्यूटोरियल में डाल दिया यहाँ पर अब लिखूंगा मैं डिस्क्रिप्शन लर्ण नहीं यहाँ पर लिखेंगे हाउटू कि प्रोमोर वीडियो बिद फेस्बूक ठीक है यहो गया तो मूर यूट्यूब वीडियो बिद फेस्बूक ठीक है यह होगा आप कुछ भी यहां पर लिख दो टेस्ट रश्य है यह हो गया तो आप देख रहे हैं इस तरह से यहां पर इतने words दिखते हैं text में और यह मेरा add जो है mobile पर दिखेगा और यह पैसे जो लगेंगे तो यह जो settings होती है ना यही settings होती है कम पैसे में promote करने को और कम पैसे में CPV में लाने का यही तरीका होता है और यहाँ पर हम create campaign कर देंगे create campaign करने के बाद हमारा add जो है यह ready हो गया है चलने के लिए अब इसको हम continue कर देंगे उसके बाद कुछ दिर wait करेंगे कि कब तक हमारा add जो है approve होगा जब add approve हो जागा तो आपका add चल जाएगा आप यहाँ पर देख रहे हो pending review यहाँ पर आ रहा है ठीक है अब यहाँ पर आप make payment पर click करोगे make payment पर click करने के बाद यह सारे option है यहाँ पर आप अपने payment add कर सकते हो ठीक है यह चीज़ें आपने देख लिया तो यह तरीका होता है दोस्तों किसी भी वीडियो को promote करने का कम budget में और कम पैसे में views लाने का तो और यह दोस्तों मेरा channel है और उमीद है वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो प्लीज चैनल को बाद जरूर subscribe कर देना यहाँ पर subscribe नाव पर click करके और जो bell icon है उसको भी प्रेस कर देना ताकि जैसे ही next video में upload करूँ उसका notification आपको मिल जाए और यह जो bell icon इसको जरूर प्रेस कर देना यहाँ पर और जैसे ही कोई next video में upload करूँगा उसका notification आपको मिल जाएगा और वीडियो कैसी लगी आपको comment करके जरूर बताएं कोई query है तो comment करके पूछ सकते हैं मुझसे Instagram पर भी आप पूछ सकते हैं Thank you so much for watching my video